नमस्कार, मैं अंकित स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे चैनल Teacher Education में। आज के इस क्लास में हम लोग दूसरे चैप्टर की शुरुआत करेंगे, जिसमें पढ़ेंगे पृथ्वी पर मानव की उत्पत्ति एवं विकास, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण क्लास है। तो आप लोग इस क्लास को अंत तक ज़रूर देखें। आज के इस क्लास में हम लोग महत्वपूर्ण तथ्यों को पढ़ेंगे और समझेंगे जो आपके परीक्षा के दृष्टि से, चाहे सेमेस्टर परीक्षा हो या आगे आप टेट या सी टेट की परीक्षा देंगे, उसके लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण क्लास है। आप लोग इस क्लास को बहुत ध्यान से पढ़ें, समझें और साथ-साथ नोट भी करते जाएं। तो चलिए शुरू करते हैं। पृथ्वी पर जीवन की शुरुआत लगभग साढ़े तीन अरब वर्ष पूर्व मानी जाती है। इसमें सर्वप्रथम जीवन का प्रारंभ जल में एक कोशिकीय प्राणी के रूप में हुआ। आप लोग ध्यान देंगे, जब पृथ्वी पर जीवन का प्रारंभ हुआ तो वह साढ़े तीन अरब वर्ष पूर्व हुआ, जिसमें सबसे पहले एक कोशिकीय प्राणी के रूप में पृथ्वी पर जीवन का प्रारंभ हुआ। एक कोशिकी यानी जिसमें न तो हड्डी है न तो मांस था, इस प्रकार के प्राणी का जन्म सबसे पहले पृथ्वी पर हुआ। इन्हीं प्राणियों का धीरे-धीरे विकास हुआ। किसका? जो एक कोशिकी प्राणी थे, इनका धीरे-धीरे पृथ्वी पर विकास हुआ। किस प्रकार हुआ, किस रूप में हुआ? मछली, केकड़े, सांप, जानवर आदि के रूप में पृथ्वी पर उत्पन्न हुए। ठीक है, फिर उसके बाद जब एक कोशिकी प्राणी के रूप में सबसे पहले पृथ्वी पर जीवन का प्रारंभ होता है, उसके बाद धीरे-धीरे पृथ्वी पर मानव जीवन या मानव का जन्म होता है। इसके बाद एक कोशिकी प्राणी के बाद मानव ने पूर्ण विकसित होने में लंबा समय बिताया। आप लोग ध्यान देंगे, जब सबसे पहले पृथ्वी पर मानव का जन्म हुआ था तो मानव अपूर्ण विकसित कह सकते हैं, उसका मानव का पूर्ण विकास नहीं हुआ था। सबसे पहले जब जन्म हुआ था तो मानव किस रूप में था? वह बानरों के समान रहता था। धीरे-धीरे जब मानव का विकास हुआ तो सबसे पहले मानव पैरों पर चलना सीखा, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख रहे हैं। इस प्रकार मानव का विकास हुआ। उसके बाद मानव में मस्तिष्क का विकास हुआ, यानी मानव के अंदर सोचने, देखकर किसी वस्तु या चीज़ों को देखकर समझने का विकास हुआ। उसके बाद मानव का जब धीरे-धीरे विकास हुआ तो मानव एक साथ सामूहिक रूप से रहना सीखा, प्राकृतिक द्वारा उपलब्ध विभिन्न खाने की वस्तुओं का प्रयोग करना सीखा। यानी जब मानव का जन्म पृथ्वी पर हुआ था तो वह एक बानरों के समान मानव था। तो धीरे-धीरे जब मानव का इस क्रम में विकास हुआ तो मानव यहाँ तक पहुँचा। फिर तब मानव के मस्तिष्क का विकास हुआ, मानव एक साथ रहने सीखे, फिर प्राकृतिक जो चीज़ें थी, प्राकृतिक वस्तुएं थी, जो खाने योग्य वो चीज़ें थी, उसको खाने का प्रयोग करने लगे। आगे हम देखते हैं कि लगभग चालीस हजार पूर्व वर्तमान मानव का आविर्भाव हुआ, जिसे होमो सेपियंस कहा जाता है। काफ़ी महत्वपूर्ण पॉइंट है, काफ़ी महत्वपूर्ण तथ्य है, इसे आप लोग नोट कर लेंगे, याद करेंगे कि मानव का वैज्ञानिक नाम होमो सेपियंस है, जिसे लैटिन शब्द भी कहा जाता है। होमो सेपियंस का जो अर्थ है वह बुद्धिमान मानव के रूप में है। इसी बुद्धिमान मानव यानी जब पृथ्वी पर मानव का जन्म हुआ, धीरे-धीरे मानव का विकास हुआ। जब मानव चालीस हजार पूर्व वर्तमान में होमो सेपियंस के नाम से जाने जाना लगा, तब मानव ने सबसे पहले आग का प्रयोग करना सीखा, उसके बाद घर बनाना सीखा। तो आप लोग ध्यान देंगे, इसी प्रकार मानव संस्कृति का विकास होना प्रारंभ हो गया। जब मानव बुद्धिमान मानव के रूप में विकास हुआ, तब वह धीरे-धीरे आग का प्रयोग करने लगा, घर बनाने लगे। जब वो घर बना के रहने लगे, तब धीरे-धीरे वह संस्कृति का विकास करने लगी। कैसी संस्कृति? जब मानव समुदायों के रूप में यानी सामूहिक रूप से रहने लगे, तब वहाँ संस्कृतियों का विकास हुआ। वही संस्कृतियों का सामूहिक विकास होने पर ही मानव सभ्यता का जन्म हुआ। ठीक है, प्राचीन सभ्यता के इस क्रमिक विकास को मुख्यतः तीन भागों में विभक्त किया गया है। पहला पाषाण काल, दूसरा ताम्र एवं कांस्य युग, तीसरा लौह युग। तो आज के इस क्लास में हम लोग पाषाण काल को पढ़ेंगे कि पाषाण काल क्या है, पाषाण काल में पाषाण काल को कितने भागों में विभाजित किया गया है उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। पाषाण काल को देखेंगे कि वह समय जब, ध्यान देंगे आप लोग, मानव पत्थर के औजार एवं हथियार का उपयोग करता था। ध्यान देंगे किसका, पत्थर का औजार बनाते थे मानव, या कह सकते हैं हथियार का जब प्रयोग करते थे, वह पाषाण काल कहा जाता है। पाषाण काल को प्रस्तर काल के नाम से भी जाना जाता है। इसका दूसरा नाम जो है प्रस्तर काल है, इसे आप लोग ध्यान रखेंगे। पाषाण काल का तात्पर्य उस काल से है जब मनुष्य अपने औजार एवं अपनी आवश्यकता की अन्य वस्तुएं पत्थर का बनाता था। पूरा तत्ववेत्ताओं की धारणा है कि मानव का जन्म पत्थर के ही कठोर भूमि में हुआ। आप लोग ध्यान देंगे, जब मानव का पृथ्वी पर उत्पत्ति होता है, उद्भव होता है, जब मानव में धीरे धीरे विकास होता है तो मानव अपनी आवश्यकताओं की जो चीज़ें थी, वस्तुएं थी, वह पत्थर के बनाने लगे। यानी जब किसी आ, कह सकते हैं जानवरों की जो है उन्हें मारना था तो पत्थर के हथियार बनाने लगे। धीरे धीरे मानव में विकास होने लगा। जब मानव ने पहली बार अपनी आंखें इस पृथ्वी पर खोली तो अपनी रक्षा के लिए उन्हें पत्थर ही मिला, जैसा कि पुरातत्ववेत्ताओं के जो है कहना है, उनका धारणा है। मानव बिल्कुल असभ्य था, जंगली जीवन व्यतीत करते थे। जब मानव का पृथ्वी पर जन्म होता है तब मानव असभ्य एवं जंगली रूप में थे। जब धीरे धीरे उनके अंदर विकास हुआ या सभ्य जीवन की ओर वो बढ़ना शुरू किए, तब पाषाण काल मानव सभ्यता को उस ऊषा काल को कहते हैं जब वह अपनी आवश्यकता की सभी चीज़ें पत्थर की बनाता था और उसमें धातु का प्रयोग करना नहीं सीखा था। मानव जब पाषाण काल में अपना जीवन व्यतीत करने लगा था तब पत्थर की ही वस्तुएं बनाता था। धातु उस समय नहीं था तो धातु का प्रयोग नहीं करते थे। अठारह ईस्वी में अनुसंधानों के आधार पर रॉबर्ट बुशफुट ने पाषाण काल का दो भागों में विभक्त किया गया था। तो काफ़ी महत्वपूर्ण इसे आप ध्यान देंगे। जो रॉबर्ट बुशफुट हैं, इन्होंने पाषाण काल को दो भागों में विभाजित किया है, पहला पूर्व पाषाण काल और दूसरा नव पाषाण काल। लेकिन इन कालों के मध्य सभ्य विकास या कह सकते हैं सभ्यता के विकास के दृष्टिकोण से पर्याप्त अंतर था। तो फिर आगे इसके पश्चात जो है अब जो विद्वान है, पुरातत्ववेत्ता है, बर्कीट एवं टाड ने उत्खननों के आधार पर दोनों काल के बीच जो है तारतम्य को जोड़ा। इसी बीच उन्होंने मध्य पाषाण काल की से अभिहित किया। वर्तमान में पाषाण काल हम तीन भागों में विभक्त कर सकते हैं। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, पाषाण काल मुख्यतः तीन भागों में विभाजित है। पहला पूरा पाषाण काल, जिसे पूर्व पाषाण काल के नाम से भी जानते हैं। दूसरा मध्य पाषाण काल, तीसरा जो है उत्तर पाषाण काल या नव पाषाण काल के रूप में जानते हैं। तो आज के इस क्लास में हम लोग पूर्व पाषाण काल के बारे में पढ़ेंगे, चीज़ों को बहुत सहज ढंग से समझेंगे, महत्वपूर्ण तथ्यों को पढ़ेंगे जो आपकी परीक्षा में पूछे जाते हैं विकल्प के रूप में जो है संक्षेप में, उन चीज़ों को आप ध्यान से पढ़ेंगे तभी आपको चीज़ें याद रहेंगी। पूरा पाषाण काल या पूर्व पाषाण काल किसे कहते हैं? यह इतिहास का सबसे प्रारंभिक समय था। इस समय मानव को आदि मानव, आप लोग ध्यान देंगे, मानव को आदि मानव कहा जाता था। इस समय मानव खाना बदोश यानी खाद्य संग्रह।
खाद्य संग्राहक के रूप में था। खाद्य संग्राहक यानी इस, इनका मुख्य उद्देश्य, मानव का मुख्य उद्देश्य पशुओं के समान था, यानी पेट भरना जो है किस समय, पूर्व पाषाण काल के समय मानव की स्थिति थी आदि मानव के रूप में, यानी खाना बदोश के रूप में। खाना बदोश जिसे खाद्य संग्रह भी कहते हैं, इसे आप ध्यान रखेंगे, परीक्षा में पूछा जाएगा। तो खाद्य संग्रह का जो अर्थ है, परिभाषा है, किस रूप में जाना जाता है, जि-, जिनका मुख्य उद्देश्य हो सिर्फ पेट भरना, वह खाना बदोश या खाद्य संग्रह के रूप में जाने जाते हैं। इनकी प्रमुख विशेषताएं क्या-क्या है, पूर्व पाषाण काल में मानव ने किस चीज का खोज किया था, इन सब चीज़ों पर हम बात करेंगे। तो पॉइंट वन को देखते हैं, औजार, जिसमें उन्होंने पत्थर के औजार बनाए थे। तो किस प्रकार से क-, अ, अ, कैसा औजार था, सर्वप्रथम उन्होंने किस औजार या हथियार का प्रयोग किया था, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। इस काल में मानव जीवन अत्यंत कठोर एवं संघर्षपूर्ण था। सर्वप्रथम मानव ने जंगली पशुओं से अपनी रक्षा करने के लिए पत्थरों के हथियार बनाने शुरू कर दिए। जब मानव का जो है पूर्व पाषाण काल में जब मानव अपने जीवन को व्यतीत कर रहे थे, उस समय जंगली पशुओं को जो है, जंगली पशुओं या जानवरों से रक्षा के लिए मानव जो है पत्थरों के हथियार बनाना शुरू कर दिए थे। इस रूप में हम देखेंगे, सर्वप्रथम हथियार जो बनाए थे मानव, वह हथौड़ा बनाए थे। ये आप लोग ध्यान रखेंगे, याद भी रख लेंगे, नोट भी कर लेंगे कि पूर्व पाषाण काल में जो सबसे पहले हथियार का प्रयोग मानव ने किया था, हथौड़ा का किया था। उसके बाद कुल्हाड़ी, चाकू एवं शल्क आदि भी तैयार किए थे पत्थर के। उत्खनन से प्राप्त उपकरणों के आधार पर कहा जाता है कि औजार जो थे वो भद्दे थे, बेडौल थे एवं अव्यवस्थित। तो आप लोग ध्यान देंगे कि जब पूर्व पाषाण काल में मानव ने पत्थरों के जो औजार बनाए थे वह कह सकते हैं अव्यवस्थित थे, जिसकी आकृति नहीं थी, या कह सकते हैं भद्दे थे, उस प्रकार के अव्यवस्थित तरीके के हथियार जो है मानव बनाना शुरू किए थे। पत्थर के औजारों में लकड़ी एवं हड्डियों के बेट लगे रहते थे, जो मानव जो है औजार पूर्व पाषाण काल में बनाते। आगे हम देख लेते हैं कि निवास स्थान क्या था उनका। इस काल में मानव गुफाओं में निवास करते थे, यानी गुफाओं में निवास करते थे। तो वह जो गुफाएँ मानव पूर्व पाषाण काल में बनाते थे वह कहाँ बनाते थे? जहाँ जल का स्रोत हो, यानी तालाबों के किनारे, नदियों के किनारे जो है मानव अपनी गुफाओं का निर्माण करते थे, जहाँ वह पत्थरों के औजार से जंगली जानवरों को मारकर अपने खाद्य रूप में प्रयोग कर सके और जो जलप्रपात है, चाहे तालाब हो, नदियाँ हो, उनके रूप में पानी पी सके। ठीक है, मानव का जीवन जो था वह घुमक्कड़ी था। कभी जो है वृक्षों की डालियों एवं पत्तियों की झोपड़ियों में अपना घर बनाकर रहा करते थे। ठीक है, आगे हम देख लेते थे उनके जीविका का साधन क्या था, किस पे निर्भर थे। मानव जो है पूर्व पाषाण काल में किस जो है वस्तुओं को खाकर जीवित रहते थे, उनके बारे में देखेंगे कि इस काल में मानव अपनी जीविका के लिए पूर्ण रूप से प्रकृति के ऊपर निर्भर थे, यानी इन्हें खेती का बिल्कुल ज्ञान नहीं था। यह अपनी जीविका चलाने के लिए जंगली पशुओं का शिकार किया करते थे, मछलियाँ पकड़ा करते थे। ठीक है, जब पूर्व पाषाण काल कह सकते हैं, पूरा पाषाण काल में मानव जी जो है अपनी जीविका के साधन के रूप में जो है जंगली पशुओं, मछलियों आदि को मारा करते थे, उन्हीं को अपनी खाद्य सामग्री के रूप में प्रयोग करते थे। उस समय मानव को खेती का बिल्कुल ज्ञान भी नहीं था। इसके अतिरिक्त जो प्राकृतिक चीज़ें थे, जो प्राकृतिक चीज़ों पर निर्भर थे, उसमें कंदमूल, फल आदि को भी खाकर अपनी भूख को शांत किया करते थे। कब? किस मानव पूरा पाषाण काल में जो मानव अपने जीवन को व्यतीत करते थे। इन्होंने मांस खाना भी सीख लिया था। इस समय कच्चा मांस के खाने के उल्लेख प्राप्त होते। कब? पूरा पाषाण काल के रूप में। ठीक है, इनकी वेशभूषा क्या थी, किस प्रकार रहते थे, पहनावा क्या थे, इसके बारे में हम देखेंगे। इस काल में मानव ठंड से बचने के लिए पेड़ों के जो पत्ते थे, छाल थे, उनका प्रयोग करते थे, उनकी वेशभूषा थी। मानव पशुओं के खाल पहनते थे। इस काल में मानव ने हड्डियों एवं सुइयां बनाकर खालों को सीलना सीख लिया था। तो आप लोग ध्यान देंगे कि जो पूरा पाषाण काल में जो मानव थे, उनकी जो वेशभूषा थी, जो पहनावा थी, वह पेड़ों के पत्तियों एवं खालों को, जो जानवर थे उनकी हड्डियों को सुई बनाकर सिलकर वह पहनते थे। आगे हम देख लेते हैं आग की खोज। पूरा पाषाण काल का जो कह सकते हैं सबसे बड़ी उपलब्धि है वह आग की खोज। आग की खोज पूरा पाषाण काल में मानव करते हैं। आग की खोज सबसे महत्वपूर्ण उपलब्धि थी। आग की खोज के पश्चात मानव ने उसका प्रयोग ठंड से बचने के लिए, रोशनी करने के लिए तथा मांस पकाने के लिए प्रारंभ किया। पूरा पाषाण काल में जब मा, मानव अपना निवास करने लगे थे तो उस समय जब जानवरों को मारकर खाते थे तो वह आग की जब खोज किए उसके बाद मांस को पकाने के लिए, ठंड से बचने के लिए, रोशनी करने के लिए उन्होंने आग की खोज की। आगे हम देख लेते हैं मृतक संस्कार, यानी उत्खनन से प्राप्त सामग्री के आधार पर ज्ञात होता है कि इस काल में मानव अपने मृतकों का, मृतकों को दफना देते थे, यानी जिनकी मृत्यु होती थी उनका, उनको जो है मिट्टी में दफना देते थे। उसके साथ साथ भोजन एवं अन्य उपयोग की वस्तुएं भी रख देता, देता था। इससे अनुमान होता है कि मानव पुनर्जन्म में विश्वास करता था। तो आप लोग ध्यान देंगे कि पूरा पाषाण काल में जब मृतक यानी मानव की, मनुष्य की मृत्यु होती थी तो वे लोग जो है मृतक जो शरीर था उसे मिट्टी में दफना देते थे। उससे उनका यह विश्वास था कि मानव का पुनर्जन्म होगा। उनकी कला क्या थी उसके बारे में देखेंगे। इस काल के अंतिम चरण में मानव जंगली पशुओं के चित्र बनाना सीख गए थे, जैसे अल्तमीरा, लास्को या पश्चिमी फ्रांस। भारत में भीमबेटका गुफाओं के दीवारों पर बने चित्र आज भी इसी काल के मानव की कला को दर्शाते हैं। आप लोग ध्यान देंगे कि पूरा पाषाण काल में धीरे धीरे मानव जब आग की खोज कर लिए, उसके बाद जो है हथियार बनाना सीख गए, उसके बाद कला यानी चित्र बनाने का भी वो सीख गए। आगे हम देख लेते हैं संगठन। संगठन के बारे में देख लेते हैं कि इस काल के मानव टोलियां बनाकर रखते थे, यानी संगठन या कह सकते हैं सामूहिक रूप से, सामूहिक रूप से, सामुदायिक रूप से मानव रहते थे टोलियां बनाकर। प्रत्येक टोली का एक प्रधान होता था, यानी उनका जो समूह था, जो सामूहिक या सामुदायिक रूप में रहते थे, उस समुदाय का एक प्रमुख होता था। प्रधान के नेतृत्व में यह टोलियां भोजन आहार की खोज में एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाया करते थे। यानी हम लोग ध्यान देंगे कि पूरा पाषाण काल में जब मानव अपने जीवन को व्यतीत करते थे तो वह धीरे धीरे जो है सबसे पहले हथियार बनाना सीखे, आग की खोज की, उसके बाद वह जानवरों को मारकर खाने लगे, फिर धीरे धीरे सामूहिक यानी सामुदायिक रूप में रहने लगे। उस समुदाय का एक प्रधान होता था जो आहार यानी भोजन के लिए एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाया करते थे। यह किसी एक स्थान पर नहीं रहते थे, वरन इन्हें कहीं इन्हें शिकार, कंदमूल, फल आदि पाने की आशा होती थी, ये टोलियां वहीं चले जाते थे। तो काफ़ी महत्वपूर्ण आप लोग ध्यान देंगे कि जब यह मनुष्य पूरा पाषाण काल में संगठन बना के रहते थे, सामुदायिक रूप में रहते थे, वह एक स्थान पर अपना जीवन नहीं व्यतीत करते थे। जब कभी उनको जहाँ भी शिकार के रूप में शिकार मिलता था या प्राकृतिक जो चीज़ें हैं, कंद, फल या मूल आदि जो मिलते थे, जहाँ भी इनको मिल जाते थे वो वहीं पे चले जाते थे। तो ये रहा आपका आज की क्लास जिसमें हमने पूरा पाषाण काल को पढ़ा। पाषाण काल में अगली क्लास में हम आगे पढ़ेंगे मध्य पाषाण काल। तो आप लोग ध्यान देंगे, आपके एग्जाम में इसी प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं। मध्य पाषाण काल से आप क्या समझते हैं या, या कह सकते हैं इस काल की प्रमुख विशेषता, यानी पूरा पाषाण काल से आप क्या समझते हैं। अभी अगली क्लास में हम मध्य पाषाण काल को पढ़ेंगे। उम्मीद करते हैं आप सभी लोगों को आज की क्लास समझ में आई होगी। तो फिर मिलते हैं अगली क्लास में अगले नए टॉपिक को लेकर। आप सभी लोगों को इसका PDF हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप PDF प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, फिर मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय।